रामायण में अ, 7 कांड हैं, बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, सुंदरकांड, किष्किंधा कांड, लंका कांड, उत्तरकांड। इसमें सबसे ज़्यादा प्रचलित सुंदरकांड ही क्यों है?
देखिए, सात कांड तुलसीदास जी ने लिखे। कांड शब्द तो वाल्मीकि जी का है, तुलसीदास जी ने शब्द दिया सौपान।
हम्म।
रामचरित मानस का जो प्रेमी है उसको उतना ही सुंदरकांड प्रिय है और उतने ही छह कांड प्रिय हैं। मुझे भी बहुत लोग कहते हैं कि महाराज जी हम तो सुंदरकांड का पाठ कर लेते हैं और बस। तो मैं उनको बोलता हूँ कि नहीं, सुंदरकांड तो करो, करना ही चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ छह कांड को भूल ना जाए। आपने कहा सुंदरकांड ही इतना फेमस क्यों है? क्योंकि उसमें श्री हनुमान जी का मुख्य रूप से भूमिका है। किष्किंधा कांड से हनुमान जी का प्रवेश होता है जब सुग्रीव पर्वत पर बैठा है और राम और लक्ष्मण जी को आते हुए देखा, तो वहां से सुग्रीव ने जब कहा कि जाओ ये दो तपस्वी कौन चले आ रहे हैं, ये शायद बाली के भेजे हुए कोई, अ, लगता है मुझे मारने के लिए आए। तब हनुमान जी को वहां से भेजा, तब यहां से हनुमान जी की एंट्री होती है रामचरितमानस में।
हम्म।
और उसके बाद राम जी से मिलते ही हनुमान जी का रोल स्टार्ट हो जाता है। इससे एक बात तो युवानों को ये सीखनी चाहिए कि चाहे हनुमान भी क्यों ना हो, जब तक वो राम से नहीं मिलेंगे उनकी जिंदगी का रोल प्ले आगे बढ़ने वाला नहीं है। उसके बाद ऐसा प्लेइंग की हनुमान जी ने, ऐसा रोल निभाया कि लिए दो जन पीठ चढ़ाई और लेकर के पहुंचे। वहां से प्रारंभ हुआ और किष्किंधा कांड में जहां विराम होता है, हनुमान जी तो मौन बैठे, वहां से हनुमान जी का जो बल, बुद्धि, पावर एकदम से देखने को मिलती है। और वो सुंदरकांड में भी पूर्ण नहीं है।
हम्म।
सुंदरकांड में भी एक, अ, जामवंत से मिलने के बाद, वहां राम जी से मिलने के बाद हनुमान जी का रोल वहां खत्म हो जाता है। उसके बाद तो समुद्र का वर्णन है, फिर आगे विभीषण की, अ, भगवान से मैत्री है, विभीषण का मिलना है। तो सुंदरकांड इसलिए सबसे ज़्यादा प्रचलित है कि इसमें श्री हनुमान जी का मुख्य रूप से भूमिका है और युवानों को तो श्री हनुमान जी से अत्यंत प्रेम है, इसलिए सुंदरकांड की भूमिका बहुत है।